Hare Krishna ladies and gentlemen, this is Janvi Singh from R S World Visa Hub Services. Open work permit for Ukraine. अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं Ukraine open work permit लेके जाने की और आप चाहते हैं कि भविष्य में आपको वर्क मिले वहाँ पे, तो कितना आपको सैलरी मिल सकती है और क्या प्रोफाइल है, किस किस क्राइटेरिया की जॉब्स वहाँ पे अवेलेबल्स है और क्या क्या कंपनी आपको प्रोवाइड करती है और आखिरकार क्या सच्चाई है Ukraine जाने के बाद जो प्रॉब्लम्स आप फेस करेंगे उससे रिलेटेड ये वीडियो बन रही है। वीडियो को पूरी देखिएगा, पूरी देखेंगे तभी आपको पूरी बात समझ में आएगी। साथ के साथ मैं आपको बता दूं कि अभी तक अगर मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, क्योंकि मैं बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट वीडियोस अपलोड करने वाली हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे। हर एक कंट्री का, हर एक स्टडी वीज़ा हो या हो आपका WORK PERMIT, उसकी सच्चाई के साथ साथ मैं ये वीडियो बनाने वाली हूँ। हो सकता है कि आपके लिए ये वीडियो इम्पोर्टेंट ना रखती हो, बट आने वाली होगी। उसके लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। वीडियो पूरी देखिएगा, अच्छी लगती है तो कमेंट करके, लाइक करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप OPEN WORK PERMIT ले चुके हैं या फिर अप्लाई करने वाले हैं, आपकी, आपके एजेंट से बातें चल रही हैं, आप टैक्सी ड्राइवर के लिए जा रहे हैं या फिर कॉल सेंटर के लिए जा रहे हैं या फिर किसी helper क्राइटेरिया में जा रहे हैं, बिल्कुल डम डाउन जो होते हैं helpers, cleaner, mopping, kitchen helper, इस तरीके के वर्क वहाँ पे अवेलेबल है। सिर्फ तीन कैटेगरीज़ का आप वहाँ पे काम कर सकते हैं, जो कि सिर्फ और सिर्फ Kyiv में अवेलेबल होता है। अदर आउट ऑफ स्टेट आप अगर काम के लिए, आपका एजेंट अगर काम के लिए कमिट कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो फेक कमिटमेंट्स कर रहे हैं, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ Kyiv में वर्क ज़्यादातर अवेलेबल होता है। आप स्टडी वीज़ा पे जा रहे हैं और आप काम करने की सोच रहे हैं या फिर आप OPEN WORK PERMIT पे जा रहे हैं और काम करने की सोच रहे हैं, तो आपको सिर्फ और सिर्फ काम मिलेगा Kyiv में। यहाँ पे तीन तरीके के लोग, पहले मैं सबसे छोटे लेवल की बात करती हूँ कि अगर आप helper हैं तो helper हैं तो आप क्लीनिंग में जा सकते हैं या फिर आप लोडिंग अनलोडिंग, बिल्कुल जो एक ऐसे काम आपको वहाँ मिल सकता है जो कि वहाँ पे आपकी कम्युनिकेशन किसी के साथ ज़्यादा ना हो, जो कि किचन helper हो सकता है, लोडिंग अनलोडिंग हो सकता है, कुछ भी। लोडिंग लोडिंग अनलोडिंग ये नहीं बोलूँगी कि मैं आपको कि सिर्फ वेजिटेबल्स की लोडिंग अनलोडिंग करनी है या फिर कुछ अलग बॉक्स है, फैक्ट्रीज है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये कोई कमिटेड नहीं होता है अगर आप helper के लिए जा रहे हो तो। सैलरी हेल्पर्स की जो रहती है 300 से 400 यूएसडी रहती है। आप बहुत सारे लोग ये बोलेंगे 300 से 400 यूएसडी में हमें क्या मिलेगा, तो my dear friend, मैं, मेरा फ़र्ज़ है सच्चाई बताना, जाना ना जाना वो आपका पॉइंट ऑफ व्यू है कि हाँ इसमें मुझे जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए। मैं सिर्फ अपना वे रख रही हूँ कि यहाँ पे अगर आप helper के लिए जा रहे हैं तो वहाँ पे 300 से 400 यूएसडी ही सैलरी मिलेगी। वर्किंग आवर्स की बात करूँ तो 10 से 12 घंटे हो सकता है। ओवर टाइम का कोई कमिटमेंट नहीं होता है, अकोमोडेशन का कोई कमिटमेंट नहीं होता है, फूड का भी कोई कमिटमेंट नहीं होता है। तो यहाँ पे वो लोग जा सकते हैं जो कि आ, कमा के खाना चाहते हैं। मीन्स ये कि आ, उनका कोई और मोटिव है, वो सिर्फ ये है कि मैं जित, जिस जितने दिन यहाँ रहूँ उतने दिन मैं सेल्फ डिपेंड रहूँ और मैं भले ही बच नहीं पाए पर मेरा खर्चा इस दौरान निकल जाए। तो वो लोग यहाँ पे इस helper कैटेगरी में अप्लाई कर सकते हैं। अब हम सेकेंड प्रोफाइल पे बात करेंगे। अगर आप कॉल सेंटर में जा रहे हैं, आपकी इंग्लिश मुझे 50% नहीं चाहिए, 80% नहीं चाहिए, इंग्लिश वो चाहिए जिसमें इंटरनेशनल BPO के अंदर आपने काम किया हो, आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस हो। एक्सपीरियंस अगर नहीं भी है, नो इशू, कंपनी एक हफ्ते की ट्रेनिंग देती है। ट्रेनिंग के दौरान जो है आप जाए कंपनी जाएंगे, ट्रेनिंग लेंगे, एक हफ्ते बाद दोबारा से आपका इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू के दौरान आपकी फ़िक्स सैलरी जो है आपको बता दी जाएगी। सैलरी के साथ साथ यहाँ पे मिलता है इंसेंटिव, जो कि हर इंटरनेशनल BPO के अंदर इंसेंटिव मिलता ही मिलता है। यहाँ पे अगर मैं सैलरी की बात करती हूँ तो सैलरी आपको यहाँ पे मिलती है 600 से 800 यूएसडी प्लस इंसेंटिव। किसी भी तरीके का अकोमोडेशन का कमिटमेंट नहीं रहता है, किसी भी तरीके का फूड का कमिटमेंट नहीं होता है। अकोमोडेशन भी आपकी होती है, फूड भी आपका होता है। कंपनी अगर अकोमोडेशन दे दे तो वेल एंड गुड है, बट एजेंट का कोई भी OPEN WORK PERMIT में कमिटमेंट नहीं रहता है। आपको मैं क्लियर वर्डों में बोल रही हूँ कि यहाँ पे अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं OPEN WORK PERMIT पे और आप सोच रहे हैं कि आपको अकोमोडेशन भी मिलेगा वहाँ जाके, तो my dear friend ये सिर्फ 10% चांसेस है कि कंपनी आपको अकोमोडेशन दे दे। अगर आप खुद का अकोमोडेशन लेते हो, वहाँ पे हॉस्टल लेते हो, तो वहाँ पे खर्चा आपका आ जाता है, अगर Indian करेंसी में बात करूँ एक महीने का तो छः से सात हज़ार रुपये, या फिर मैं बात करूँ आठ, तीन से सात हज़ार के बीच में, एज़ पर आप किस तरीके की अकोमोडेशन में रहना चाहते हैं, आपको जो है वहाँ पे रूम, फ्लोर, जो मीन्स आपको हॉस्टल है वो मिल जाता है। बट कंपनी आपको नहीं देती है, बहुत रेयर चांसेस होते हैं कि कंपनी आपको अकोमोडेशन दे दे।
अब मैं बात करने वाली हूँ उन कैंडिडेट्स के लिए जिनकी इंग्लिश भी अच्छी है, गूगल मैप भी बहुत अच्छे से आता है और उनके पास इंडियन लाइसेंस है और गाड़ी अच्छा खासा वो ड्राइव कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे देखिए, यहाँ पे दो जो प्रोफाइल बताई, यहाँ पे क्या हुआ था कि यहाँ पे आपको अकोमोडेशन और फूड नहीं मिल रहा था। अब जो ड्राइवर है, जो मेन जो प्रॉब्लम्स ड्राइवर फेस करते हैं, थोड़ा सा कंफ्यूजन कर देगी जो मैं बोलने वाली हूँ, बट ध्यान से आप सुनिएगा। जो ड्राइवर होते हैं वो आप OPEN WORK PERMIT पे जाएंगे, आपकी टीआरसी बनेगी, फिर टीआरसी के बाद आपका लाइसेंस बनेगा। इसका प्रोसेसिंग टाइम नॉर्मली अगर मैं बात करती हूँ, कोविड नाइन्टीन को छोड़ के पहले की अगर मैं बात करती हूँ, तो विद इन अ वीक जो था लाइसेंस बन जाता था। बट जब से कोविड की सिचुएशन आई तो लाइसेंस बनने में थोड़ा सा टाइम लगा। तो उस दौरान क्या हुआ कि थोड़ा सा प्रॉब्लम्स आई, कंपनीज़ नहीं लाइसेंस दे रही थी, बट अब सब कुछ ठीक हो गया है और ये JOBS जो हैं सिर्फ KIEV में ही अवेलेबल हैं। आपका लाइसेंस बनने के बाद अकोमोडेशन फूड तो आप भूल जाइए, यहाँ पे हम अकोमोडेशन और फूड की बात नहीं करेंगे। हम यहाँ पे बात करेंगे गाड़ी की, कि कंपनी में गाड़ी चलाएंगे या आप सेल्फ अपने ड्राइवर बन के कैसे काम करेंगे। तो मैं आपको क्लियर कर दूँ, यहाँ पे जो है कंपनी बहुत रियर होती हैं और अगर रियर होती हैं तो जो कंपनी आपको गाड़ियाँ देती हैं उसका वो रेंट लेती हैं। अब आप 24 आवर्स के लिए गाड़ी लीजिए या फिर लीजिए वन वीक के लिए, या फिर आप एक महीने के लिए रेंट पे गाड़ी ले लीजिए। जिस तरीके से जिस टाइम टेबल के अकॉर्डिंग आप गाड़ी लेंगे उस टाइम टेबल के अकॉर्डिंग जो है आपको पे करना पड़ेगा। जी हाँ, आप दोबारा से मैं रिपीट करती हूँ, आप अगर वहाँ गाड़ी चलाएंगे, हमने लाइसेंस दे दिया, टीआरसी दे दिया, आपको लोकेशन बता दी, इवन हमने कंपनी में आपको छोड़ दिया, अब आपको गाड़ी जो है वो रेंट पे लेनी पड़ेगी। रेंट पे आप 24 घंटे, एक हफ्ता या फिर एक महीने के लिए ले सकते हैं। उसी अकॉर्डिंग आपको जो है एडवांस कंपनी के ओनर को देना पड़ेगा। तो यहाँ पे अब कुछ लोगों के ये सवाल होंगे कि कितने कितना पैसा देना पड़ेगा। गाड़ियों की वैरायटी होती है, आप कौन सी गाड़ी लेंगे और कहाँ तक है। मैं स्टार्टिंग का प्राइस आपको बता देती हूँ कि 300 यूएसडी आपको छोटी से छोटी लेवल की गाड़ी पे देना पड़ेगा।
और वो डिपेंड करता है कि आप कौन सी गाड़ी ले रहे हो, कितने समय के लिए गाड़ी ले रहे हो। इस दौरान ना तो कंपनी आपको अकोमोडेशन का कोई प्रॉमिस कर रही है, ना ही कंपनी आपको फूड का प्रॉमिस कर रही है। बट ये गारंटी है कि आप अगर वहाँ पे टैक्सी ड्राइवर के लिए या फिर BPO में ट्राई कर रहे हैं तो वहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा अमाउंट कंपनी आपको पे करती है। हो सकता है स्टार्टिंग के एक से दो महीने आपको प्रॉब्लम आए, बट उसके बाद प्रॉब्लम जो है नॉर्मल हो जाएगी। तो अगर आप सरवाइव करना चाहते हैं, Ukraine जाना चाहते हैं और आप चाहते हैं Ukraine की सच्चाई, तो इस VIDEO को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप नहीं जा रहे हैं, हो सकता है कि आपके रिलेटिव या आपके दोस्तों में से किसी के प्लानिंग जो है वो Ukraine की हो, क्योंकि अभी बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन है। हर कोई सोच रहा है कि इंडिया में एक से आ, दो साल कोई काम नहीं रहेगा, तो सोच रहे हैं कि चलो बाहर ही निकल जाते हैं, एटलीस्ट अच्छा खासा कमा के लेके आएंगे। तो ये सारा इन्फॉर्मेशन था, सिर्फ तीन क्राइटेरिया की JOB AVAILABLE है। और मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग जो मैं बताना भूल गई वो ये है कि टैक्सी ड्राइवर को जो मिलता है पूरा अमाउंट, अगर वो पर डे भी काम करता है तो अच्छा खासा कमा लेता है। महीने की अगर मैं बात करती हूँ तो 500 से 700 यूएसडी ईजीली कमा लेते हैं, पर वो डिपेंड करता है कि आप कितनी मेहनत Ukraine के अंदर कर सकते हो और आपकी कम्युनिकेशन और रिलेशन पे भी डिपेंड करता है सारी चीज़ें। अब आप वहाँ पे ऐसा नहीं है कि आप काम करो ना करो महीने पे आपको सैलरी मिल जाएगी, नहीं, आपको वहाँ काम भी करना पड़ेगा। प्लस आपको जितना आप वहाँ काम करेंगे उतना जो है आपको वहाँ पे आ, पैसा मिलेगा। इसके अलावा अगर आपके पास कोई और डाउट है Ukraine OPEN WORK PERMIT से रिलेटेड तो कमेंट के ज़रिए मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं कोशिश करूँगी आपके आंसर को VIDEO के थ्रू बताने का, और साथ के साथ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा कि कैसी लगी ये इन्फॉर्मेशन, ये भी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। VIDEO अगर अभी अब अभी तक अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि आने वाले टाइम में मैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ वीडियोज़ लाने वाली हूँ। आप लोगों ने इतना प्यार दिया, काफ़ी मेरा पुराना जो यूट्यूब था जो कॉपीराइट के वजह से चला गया, और फिर भी काफ़ी अच्छे से मैं मेंटेन कर रही हूँ इस यूट्यूब को, और कोशिश करूँगी कि अभी सारा जो भी मेरा मटेरियल हो वो मेरा खुद का हो, और मैं कोशिश कर रही हूँ, और उसके लिए मुझे आप लोगों के साथ के सपोर्ट की ज़रूरत है। तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ मेरी वीडियोस को शेयर करें ताकि मेरा लाइक और कमेंट और सब्सक्राइब चैनल जो लोग हैं जो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर सके मेरे चैनल को। आप लोगों की बहुत साथ की ज़रूरत है। बाकी ऐसे ही प्यार बनाए रखिएगा। Thank you so much, आपने मुझे अपना कीमती समय दिया उसके लिए। एंड हरे कृष्णा एवरीवन।